चीन इस साल ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की मेजबानी के लिए भारत का समर्थन कर रहा है चीन ने अपना समर्थन व्यक्त करते हुए कहा है कि वो नई दिल्ली के साथ उभरती अर्थ्वेवस्थाओं के 5 सदस्य समू के बीच सहयों को मजबूत करने के लिए काम करेगा भारत 2021 के लिए ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का आयोजन करने जा रहा है 19 फर्वरी को विदेश मंत्री S.J. शंकर ने दिल्ली के सुष्मा स्वराज भवन में ब्रिक्स सचीवाले में भारत की ब्रिक्स 2021 वेबसाइट लॉंच की थी इस साल भारत द्वारा ब्रिक्स सम्मेलन की अध्यक्षता करने को लेकर पूछे के सवाल पर चीनी विदेश मंत्राले के प्रवक्ता वांग वेन बिन ने अपना समर्थन जताया वांग ने काया कि ब्रिक्स उभरती और त्ववस्थाओं और विकास शील देशों के वैश्विक प्रभाव के साथ एक सहयोग तंत्र है हाल के वर्षों में इसमें अधिक एक जुटता और गहन व्यवारिक सहयोग और अधिक प्रभाव देखा गया है उन्होंने आगे कहा कि हम एक जुटता और सहयोग को मजबूत करने के लिए इसके भीतर रणनीतिक साज़ेदारी को मजबूत करने के लिए प्रतिबद्ध है दरसल ब्रिक्स पांच देशों ब्राजील, रूस, भारत, चीन और दक्षिन अफरीका का संगठन है जिसका मकसद इन देशों में आर्थिक और अन्य सहयोग को बढ़ावा देना है इसका गठान 2006 में किया गया था और इसकी मुख्याले शंगाई में है पहले केबल, ब्राजील, रूस, भारत और चीन इसमें शामिल थे और दक्षिन अफरीका को 2010 में इसमें शामिल किया गया भारत, रूस और चीन जैसे देशों की मौझूदगी के कारण दुनिया के ये सबसे महत्वपूर संगठनों में से एक है ब्रिक्स कितना महत्वपूर समू है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि दुनिया की लगबग आधी अबादी, यानि कि 47 प्रतीशत इन देशों में रहती है और इनकी सयुक्त GDP 16.6 ट्रिलियन डॉलर है, जो वैश्विक GDP की 24 प्रतीशत है इसके अलावा, वैश्विक वैपार में भी ब्रिक्स देशों की 17 प्रतीशत हिस्दारी है महीं वैश्विक आर्थिक वैकास में इनकी 50 प्रतीशत भागेदारी है समू की कुल GDP में सबसे अधिक 68 प्रतीशत हिस्दारी चीन की है पिछले साल हुए वो अर्चुवल ब्रिक्स बैटक में पीम मुदी ने साफ तौर पर आतंकवाद का मुद्दा उठाये था बैटक में जहां भारतिय पीम ने आतंकवाद पर और कड़ी कारवाई की वकालत की थी तो वहीं चीनी राष्टपती शी जिंग पिंग कोविट से लगने में साजा प्रियास और वैक्सिन बनाने की गुहार लगा रहे थे इस बार देखना होगा कि किन मुद्दों पर ब्रिक्स में जोर शोर से आवाज उठती है बिरो रिपोर्ट भारत तक